Hello guys, welcome back to my channel. मैं आज आपके लिए dal makhani और नान की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और घर में इजीली बना सकते हैं। चलो देख लेते हैं। ये मैंने दो छोटी कटोरी उड़द साबुत लिए हैं और दो मुट्ठी Rajma लिया है। इनको मैंने ओवरनाइट भिगो के रख दिया था। ये चार से पाँच घंटे में भी हमारे Rajma और उड़द भीग जाते हैं। इसमें मैंने half spoon नमक डाल दिया है। अब इसमें ढक्कन लगा के मैं इसको सात से आठ सीटियाँ लगा लूँगी जब तक ये हमारा बॉईल होगा, जब तक हम डो लगा लेंगे। ये मैंने साढ़े सात सौ ग्राम maida लिया है, उसमें मैं नमक डाल दूँगी, थोड़ा सा उसमें baking powder और थोड़ा सा बेकिंग, एक चौथाई हमें baking powder डालना है और एक चौथाई हमें baking soda डालना है और उसमें एक चम्मच हम चीनी डालेंगे। चीनी डाल दिया मैंने। अब इसमें मैं थोड़ा सा एक कटोरी दही ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसमें मिक्स कर लेती हूँ इसको मसल मसल के। इसमें से अच्छा सा डो बना लेंगे। जैसे हम उसका डो बनाते हैं रोटी का, ना ज़्यादा पतला करेंगे ना ज़्यादा टाइट करेंगे। इसमें मैं चार स्पून refined oil डाल दूँगी, जिससे हमारा ये नान है जो क्रिस्पी क्रिस्पी बने। oil डाल दिया मैंने, इसको भी अच्छे से मसल लूँगी मैं, मिक्स कर लेती हूँ इसको। अब इसमें मैं पानी डाल डाल के इसका अच्छे से डो बना लूँगी। जब तक हमारे वो Rajma और उड़द साबुत बॉईल हो रहे हैं, जब तक हम डो लगा लेंगे। ये हमारा डो जब तक रेस्ट कर लेगा, जब तक हम उसमें तड़का लगा के इसको फिनिश करेंगे, ये जल्दी से जल्दी बन जाता है। ये देखिए मेरा डो बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो गया है। अब इसमें मैं oil लगा के इसको रेस्ट ऑन करने के लिए छोड़ दूँगी, जब तक हम तड़का लगा लेंगे। तड़के के लिए चीज़ें देख लेते हैं। ये मैंने चार प्याज लिए हैं, इसमें चार टमाटर, पाँच हरी मिर्ची, अदरक का टुकड़ा और चार लहसुन की कलियाँ ली हैं मैंने इसमें, दो तेज पत्ते, जीरा और मैंने थोड़ा सा हींग लिया है। ये मैं तड़के के लिए यूज़ करूँगी। और ये देखिए उड़द और Rajma भी अच्छे से बॉईल हो गए हैं। ये मैंने oil लिया है कढ़ाई में। अब इसमें मैं जीरा, tej patta और hing ऐड कर दूँगी। इसको अच्छा सा कलर आने देंगे, hing भी ऐड कर दूँगी। अब इसमें मैं प्याज भी ऐड कर देती हूँ। इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे वो जल्दी पक जाए। ये देखिए ये लगभग पक गए हैं। अब मैं इसमें टमाटर ऐड कर दूँगी जो मैंने प्यूरी बना के रखी थी, जिसमें मैंने सब कुछ डाल के रखा था।
अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे। ये मैंने छोटी चम्मच हल्दी ली है। थोड़ा सा धनिया, एक चम्मच मैंने dhaniya powder लिया है। थोड़ा सा अमचूर लूँगी मैं और एक चम्मच garam masala. इसको मिक्स कर लूँगी और इसमें ढक्कन लगा के थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी इसको। एक मिनट के लिए। ये देख लिए हैं एक मिनट बाद मसाला हमारा अच्छे से रेडी हो गया। अब इसमें मैं red chilli powder, Kashmiri red chilli powder add कर दूँगी मैं, जिससे इसमें कलर काफ़ी अच्छा आएगा। एक चम्मच डालेंगे, इससे कलर आएगा, इसमें मिर्ची नहीं बढ़ेगी। ये सिर्फ़ कलर के लिए होती है। अब इसमें मैं बॉईल की हुई दाल और Rajma को ऐड करके इसमें अच्छे से मसाले में मिक्स कर लूँगी। और इसमें थोड़ा पानी वानी और ऐड कर दूँगी। पानी ऐड कर दिया मैंने, इसको चला लूँगी। अब इसको मैं ढक देती हूँ जब तक इसमें अच्छा सा बॉईल आए। दो मिनट बाद देख लेते हैं, बॉईल आने लगा है। अब इसमें मैं malai ऐड कर देती हूँ। अगर आप चाहें तो दूध भी ऐड कर सकते हैं। ये malai डाल दूँगी। ये अपने आप इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगी बॉईल हो के। इसमें अच्छा सा बॉईल आने दे जब तक मैं इसको चलाती रहूँगी। ये देखिए बॉईल आने लगा है साथ साथ। अब मैं इसको कवर करके छोड़ दूँगी। ये देखिए, एक मिनट बाद देखिए कितने अच्छे से हमारी malai इसमें मिक्स हो गई है। अब इसमें मैं butter ऐड कर दूँगी। मैं इसमें दो चम्मच butter ऐड कर रही हूँ। चला लूँगी। इसको लो फ्लेम पे जितना पकाएँगे उसका टेस्ट इतना ही अच्छा बढ़ के आएगा। अब हम डो देख लेते हैं। जब तक वो हमारा पक रहा है, अब तक ये देखिए हमारा डो भी काफ़ी अच्छे से रेडी है। मैं इसको थाली के ऊपर बनाऊँगी। चकले पे चिपक जाएगा। ये मैंने oil लिया है। डो ले लेंगे। इसको अच्छे से हाथों से मसल मसल के oil लगा लूँगी थाली पे। इसको रख के अच्छे से इसको बेल लूँगी। आप मन चाहे शेप में कर सकते हैं। आपको जितना लंबा बनाना है उतना लंबा बनाइए। आप चाहें तो इस पर हरा धनिया भी लगा के इसको बना सकते हैं। ये मैं इसको बना लूँगी। अब इसको हाथ पे रख के इसमें मैं पानी लगा दूँगी, जिससे ये हमारे तवे पे अच्छे से चिपक जाए। पानी लगा लिया मैंने इस पर अब हम तवे की तरफ़ चलते हैं। ये तवा हमारा अच्छे से गर्म है। इसको दोनों हाथों की हेल्प से इसमें अच्छे से वो कर देंगे। अब ये देखना कलर चेंज हो जाएगा तो लगभग हमारा नीचे से सिक जाएगा। अब इसे हम पलट के सेक लेंगे। अब मैं इसको सेक लेती हूँ चारों तरफ़ से अच्छे से। अब फिर देखना हमारा कलर कितना अच्छा आएगा हमारे नान का।
सेक लूँगी मैं इसको अच्छे से। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, subscribe कीजिएगा, कमेंट करके बताइए आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। देखिए मेरा नान कितना अच्छे से सिका है, आगे से भी और पीछे से भी। और दूसरा भी बना लूँगी मैं। इसको भी अच्छे से मसल मसल के oil लगा लूँगी। इसको भी बेल लूँगी मैं फटाफट। बेल के इसको भी वैसे ही हम उसी तरह से सेकेंगे। खाने में बहुत टेस्टी बनता है और ये घर का बना हुआ है। आप इसे मनचाही शेप देना चाहें उस शेप में बना सकते हैं। हम इसको जितना बड़ा करेंगे अपने आप ही छोटा हो जाएगा। मैं इसे बड़ा पानी लगा के दोबारा से तवे पे रख दूँगी दोनों हाथों की हेल्प से। देखिए dal makhani में मेरी अच्छे से रेडी हो गई है। अब इसको मैं प्लेट लगा लेती हूँ। मैंने dal makhani रख दी है। अब ये देखिए मैं इसमें butter लगा के, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, subscribe कीजिएगा, कमेंट करके बताइए ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। अच्छा लग रहा है ना?